अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। और आज की इस वीडियो का जो हमारा टॉपिक है वो बेसिकली ये है कि हम लारावेल के अंदर डीबग बार को कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं। यानी हम जब एक लारावेल का प्रोजेक्ट बना रहे हैं तो उसके अंदर हमारे पास क्या होता है कि debugging करने के लिए हमें एक कॉन्सेप्ट मिलता है, यानी एक फंक्शन मिल जाता है DD, जिसे डंप एंड डाई। उसकी जगह हम क्या करना चाहते हैं, एक्चुअली ये देखना चाहते हैं कि भाई हमारे पास जो हमने पर्टिकुलर रिक्वेस्ट भेजी है उसके अंदर क्या चीज़ें लोड हुई हैं, कितना उस रिक्वेस्ट ने टाइम लिया, उसके अंदर कौन सा मॉडल यूज़ हुआ, उसके अंदर क्या क्या हमारे पास ना काम हुआ, जो क्यूरीज कौन सी रन हुई, उसने कितना एग्जीक्यूशन टाइम लिया। तो उस चीज़ को मैनेज करने के लिए लारावेल के अंदर एक पैकेज मिलता है जिसको हम कहते हैं laravel debugbar. तो laravel debugbar क्या होती है कि जब आप laravel debugbar को अपने प्रोजेक्ट के अंदर इंस्टॉल कर देते हैं तो वो एक बार है जो आपके व्यू, जब आप अपनी वेबसाइट को चलाते हैं, अपने प्रोजेक्ट को चलाते हैं, तो एक बार अपीयर होती है जिसके अंदर आपको ये सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। तो पहली बात तो ये है कि आप उस डीबग बार को यूज़ कैसे करेंगे। तो डीबग बार को इंस्टॉल करने के लिए आपको क्या करना होगा, आपको यहाँ पे जाके लिखना होगा laravel debugbar. जैसे ही आप laravel debugbar लिखेंगे तो आपके पास गिटहब रिपोजिटरी इसकी ऑन हो जाएगी और यहाँ पे गिटहब पे इसकी इंफॉर्मेशन अवेलेबल है। तो यहाँ इस पिक्चर से आप देख सकते हैं कि ये इस तरह की एक बार आपके पास आ जाती है जिसमें messages, exception, views, query, route सारी इंफॉर्मेशन आपको मिल जाती है। तो ये एक बहुत ही अच्छा पैकेज है। अगर आप लारावेल के अंदर डेवलपमेंट कर रहे हैं और लारावेल डेवलपर है तो आपको डीबग बार को यूज़ करना चाहिए ताकि आप अपने प्रोजेक्ट के अंदर देख सकें कि कहाँ पर जो है ना प्रॉब्लम्स आ रही हैं, कि क्यूरी सही नहीं है या कोई मसला आ रहा है, तो आप उसको इस डीबग बार के थ्रू एनालाइज कर सकते हैं। इसको इंस्टॉल कैसे किया जाएगा, तो इसको इंस्टॉल करने के लिए बहुत ही आसान तरीका है कि आप यहाँ पर आके क्या करेंगे, कंपोज़र रिक्वायर और ये पैकेज का नाम लिखेंगे और आपके पास क्या होगा, ये इंस्टॉल हो जाएगा। तो इसको इंस्टॉल करने से पहले मैं अपने प्रोजेक्ट के अंदर एक छोटा सा डेटाबेस के क्यूरी लिख रहा हूँ ताकि हम उसके थ्रू इसको रन करके ईजिली देख सकें। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैंने यहाँ से एक डेटाबेस सेलेक्ट किया हुआ है टेस्ट के नाम से। इसके अंदर एक कस्टमर का टेबल है, तो मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे कस्टमर की टेबल है, इस कस्टमर की टेबल को हम यूज़ करना चाह रहे हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम अपनी env file के अंदर आएंगे और env file के अंदर आके सबसे पहले हम जो चेंजेस करते हैं, आप लोगों ने अगर डेटाबेस से काम किया है तो आप लोगों को अंदाज़ा हो चुका होगा इसके अंदर कैसे चेंजेस होते हैं। तो यहाँ पे डेटाबेस का नाम देंगे, डेटाबेस का नाम है टेस्ट, ठीक है, रूट यूज़र नेम है, पासवर्ड है, ठीक है। ये सारी चीज़ें लिखने के बाद अब यहाँ पर आके आप क्या करेंगे, यहाँ पर आके आप कुछ ना करें, आप चले जाएँ यहाँ से ऐप के अंदर, ठीक है, और ऐप के अंदर HTTP में जाएं, कंट्रोलर्स में जाएं और यहाँ पर एक कंट्रोलर बना लेते हैं। तो हम लिखते हैं PHP artisan make मेक कंट्रोलर, कंट्रोलर का नाम हम दे देते हैं कस्टमर कंट्रोलर। ये हमारा कस्टमर कंट्रोलर क्रिएट हो गया, आप यहाँ से देख सकते हैं। अब इस कस्टमर कंट्रोलर के अंदर मैं एक फंक्शन लिख रहा हूँ, पब्लिक फंक्शन इंडेक्स, और इस फंक्शन से मैं डेटा लोड करना चाह रहा हूँ। तो यहाँ पे एक सिंपल सी हम क्यूरी लिखेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले मैं एक वेरिएबल बना लेता हूँ कस्टमर्स के नाम से, इसके अंदर मैं लिख रहा हूँ डीबी, ठीक है। डीबी के बाद यहाँ पे मैं लिखूँगा डीबी, डीबी के बाद मैंने लिखा सिलेक्ट, ठीक है। डी के बाद मैं सिलेक्ट भी लिख सकता हूँ, यहाँ पे रॉ भी लिख सकता हूँ, जो मुझे यूज़ करना है। तो मैंने कहा डीबी, डीबी के बाद मैंने कहा भाई सिलेक्ट, या हम यहाँ पे देते हैं टेबल कि भाई कौन सा टेबल है। तो भाई हमारा टेबल है, टेबल का नाम है कस्टमर, ठीक है। यहाँ से एक दफ़ा वेरीफाई कर लेते हैं, तो कस्टमर टेबल का नाम है, और यहाँ से हमने लिखा गेट। तो ये हमने क्यूरी लिख ली to fetch all the data. उसके बाद अब हम यहाँ पे आके रिटर्न कराते हैं डॉलर कस्टमर्स को और देखते हैं कि हमारे पास कस्टमर्स रिटर्न हो रहे हैं या नहीं। बट इसके लिए हमें एक राउट की ज़रूरत होगी, तो हम जल्दी से यहाँ पे आते हैं राउट्स के फोल्डर में और web.php में जाते हैं और यहाँ पर एक राउट जनरेट करवा लेते हैं। तो राउट डबल कॉलन गेट, और हमने कहा लिस्ट, इसके अंदर मैंने राउट में नाम दे दिया लिस्ट कस्टमर, ये हमारी राउट का नाम हो गया। इसके बाद यहाँ पर हमें क्या करना है, यहाँ पर हमें जो है ना वो लोड करना है कंट्रोलर। तो पहले कंट्रोलर को ऐड कराएंगे ऐप, ठीक है, HTTP customer controller, इसको ऐड करवाया। यहाँ पर आके हम लिखेंगे भाई ये हमारे पास क्या है, customer controller double colon class, ठीक है। और उसके बाद हमें क्या लिखना होता है, हमें यहाँ पर इस तरह से देना होगा हमारे फंक्शन का नेम। तो फंक्शन का नेम क्या है, इंडेक्स। तो भाई ये हमारी राउट है। यहाँ से हम प्रोजेक्ट को एग्जीक्यूट करा लेते हैं, सही है। और यहाँ पर जाके एक दफ़ा मैं इसको रिफ़्रेश करता हूँ तो भाई ये प्रोजेक्ट चल रहा है। यहाँ पर आके मैं अपनी राउट लिखता हूँ लिस्ट कस्टमर। तो लिस्ट कस्टमर्स मैंने यहाँ पे लिखा है, let's see, और DB not found, what is this error. Okay, so हमें DB add करना पड़ेगा, यूज़ ल्यूमिनेट, और यहाँ पर सपोर्ट फ़क़ात हमारे पास आएगा, यहाँ से जाके सपोर्ट।
फसाद और यहाँ से DB, इसको ऐड करवा दिया। इसको ऐड करवाने के बाद अब इसको रिफ्रेश करते हैं तो ये देखिए हमारे पास पूरी कस्टमर की लिस्ट आ चुकी है। ठीक है, अब ये लिस्ट आ चुकी है। अब इसके लिए हमें व्यू चाहिए, तो हम यही डेटा व्यू को भी रिटर्न कर सकते हैं। तो कैसे रिटर्न करेंगे, यहाँ पर हम एक व्यू कॉल कर लेंगे और यहाँ पे व्यू का नाम दे देंगे। तो मैंने व्यू का नाम दे दिया कस्टमर लिस्ट नाम दे दिया। इसके साथ मैंने यहाँ पर पास कर दिया और यहाँ पर मैंने नाम दे दिया कस्टमर्स के नाम से की बना दी और यहाँ पर मैंने डॉलर कस्टमर्स का वेरिएबल पास कर दिया। ठीक है, ये हमारा व्यू को अब रिटर्न होगा, तो हमें व्यू भी एक रिक्वायर होगा। तो हम यहाँ से रिसोर्सेस में जाएंगे और रिसोर्सेस के अंदर व्यूज़ के अंदर आकर हम एक न्यू फाइल बना लेंगे और उसको नाम दे देंगे customer list.blade.php। ठीक है, और ऑलरेडी मैंने यहाँ पे एक कोड कॉपी पेस्ट करके रखा हुआ है, तो वो कोड में हम यहाँ पे यूटिलाइज़ करेंगे ताकि हमारा टाइम सेव हो जाए। तो अब मैंने यहाँ पर क्या किया हुआ है, मैंने यहाँ पर बेसिकली एक व्यू कस्टमर्स के नाम से डेटा टाइटल पास किया हुआ है और यहाँ पे कस्टमर की टेबल से फर्स्ट नेम, लास्ट नेम और सिटी का नेम जो है वो हमने फेच किया हुआ है। यहाँ पे हमने कस्टमर्स के नाम से जो की पास की थी उसके थ्रू हम यहाँ पे गेट कर रहे हैं टेबल के अंदर। तो रिफ़्रेश कर लेते हैं यहाँ से, तो ये हमारे पास जो डेटा हमारी आ रही है वो देखें टेबल के अंदर फैच होकर आ गई। तो मकसद इतना काम अभी हमने कर लिया कि हमारे पास ये डेटा फैच होकर आ रही है, पर हमें पता नहीं चल रहा कि भाई इसके अंदर कौन सी क्यूरी रन हुई, इसका कितना रिस्पॉन्स टाइम था, क्या चीज़ें थी इसके साथ। तो इसको इंटीग्रेट करने के लिए अब हम यहाँ पे Laravel debugbar का इस्तेमाल करेंगे। तो Laravel debugbar install करने के लिए आपको यहाँ से ये कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद आप यहाँ से आके अपने टर्मिनल को क्लोज़ करेंगे और यहाँ से वो पैकेज लिखेंगे जो आपको रिक्वायर है। तो हमें Laravel debugbar का पैकेज रिक्वायर है, हम एंटर करेंगे। ओके, सो हमारे पास Laravel debugbar जो है वो यहाँ पे इंस्टॉल हो चुका है। अब इसको इंस्टॉल करने के बाद ये आपको कह रहा है कि भाई अगर Laravel uses package auto discovery so doesn't require you to manually add the service provider will be enable when app debug is true। तो आपने क्या करना है, आप अपनी env file के अंदर जाएंगे, जहाँ पे मेरे पास यहाँ पे env file open है। तो env file के अंदर जाकर आप यहाँ से ये देखें कि यहाँ पे ऐप डीबग जो है ना वो ट्रू होना चाहिए। तो आपको अगर इस पैकेज को रन करना है तो आपके पास ये देखिए यहाँ पे मेंशन है कि ऐप डीबग जो है वो ट्रू होना चाहिए। अगर आपके पास Laravel without auto discovery use हो रहा है, ठीक है, तो if you don't use auto discovery, अगर आप ऑटो डिस्कवरी यूज़ नहीं करते तो फिर आपको यहाँ पर क्या करना होगा, जो आपके पास config.app.php की फ़ाइल होती है उसके अंदर जाके इसको ऐड करवाना पड़ता है। तो अभी क्योंकि हमने env file से क्या किया हुआ है, हमने env file से यहाँ से क्या किया हुआ है, उसको अनेबल किया हुआ है। तो अब हम क्या करेंगे, एक दफ़ा यहाँ से रन करके देखते हैं कि क्या डीबग बार हमारे पास अनेबल हो गया है या नहीं। तो हम यहाँ से PHP artisan सर्व करते हैं और उसके बाद यहाँ से आके इसको रिफ्रेश करते हैं तो आप देख सकते हैं कि आपके पास यहाँ पे Laravel Debugbar आ चुका है। अब आप इसको ओपन करें तो ये आपके पास डीबग बार आ चुका है। ये आपको रिक्वेस्ट इन्फो दे रहा है, यहाँ पे आपको बता रहा है कि कौन सी राउट आपने रन करी है, कितनी मेमोरी यूजेज हुई है। इसके अलावा आपको बता रहा है कि भाई आपकी रिक्वेस्ट रिडायरेक्शन ड्यूरेशन कितनी थी और यहाँ पे आपको PHP का वर्जन भी बता रहा है। आप यहाँ पे फर्दर क्लिक करेंगे तो आपको सारी डिटेल्स बताएगा कि कौन कौन सी आपके पास राउट जनरेट हुई, सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे ला के दे रहा होगा। इसके अलावा अगर आप मॉडल्स में आएंगे तो अगर आपके पास कोई मॉडल यूज़ हुआ है तो ये आपको बताएगा, क्योंकि अभी हमने यहाँ पे कोई मॉडल इंप्लीमेंट नहीं किया था तो डेटा जो हमारा आ रहा है वो डायरेक्ट हम डेटाबेस से लेकर आ रहे हैं टेबल के थ्रू, तो इस वजह से यहाँ पे कोई मॉडल यूज़ नहीं हुआ। क्यूरी ये आपको बता रहा है कि आपने एक सिंपलेस्ट सी क्यूरी लगाई है जिसने आपके पास 3.58 मिली सेकेंड्स रिक्वायर किए हैं, तो आपको ये भी बता रहा है कि भाई ये क्यूरी आपकी यहाँ से जनरेट हुई है। हमने जो क्यूरी लिखी थी वो हमने सिंपली क्या लिखी थी, हमने क्यूरी तो सिलेक्ट करके थोड़ी लिखी थी, हमने टेबल लिखा था, कस्टमर लिखा था और गेट लगाया था। तो इस गेट मेथड ने ऑटोमेटिकली ये क्यूरी जनरेट की है। तो अगर आप लारावेल के प्रोजेक्ट्स के अंदर जो है वो एलोकेंट यूज़ कर रहे हैं या DB use कर रहे हैं रॉ, तो उसमें अंदर आप क्यूरीज लिखते जाते हैं और आखिर में आपको प्रॉपर जो क्यूरी जनरेट होती है वो चाहिए, तो वो भी आप यहाँ से डीबग बार की मदद से निकाल सकते हैं। व्यूज़ के अंदर आपको बता रहा है कि भाई आपने कौन से व्यू को रेंडर करवाया है, अगर कोई एक्सेप्शन आएगी यहाँ पे एक्सेप्शन मिलेंगी, टाइमलाइंस बता रहा है, इसके अलावा मैसेजेस वगैरह जो भी होंगे वो यहाँ पे शो हो जाएंगे। सो बेसिकली इसको इंस्टॉल करने का तरीका बहुत ही आसान है। आपको अगर आप Laravel 8 5.7 वर्जन से अप पे काम कर रहे हैं तो आपको सिंपली जाके क्या करना है, सिर्फ ऐप डीबग को ट्रू करना है env file से, और आपने यहाँ पर आके इस पैकेज को अपने प्रोजेक्ट के अंदर इंस्टॉल करना है। इन केस अगर आपके पास ऐप डीबग ट्रू नहीं है तो आप यहाँ पे जाके जो है अपने सर्विसेज यानी अपनी config app.php file के अंदर जाके ये दो लाइंस ऐड करेंगे ताकि आपके पास जो है ना ये रन कर सके। तो I hope so कि आपको ये चीज़ क्लियर हो गई होगी कि हम डीबग बार को कैसे अनेबल कर सकते हैं अपने लारावेल प्रोजेक्ट के अंदर। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसको लाइक कर दिएगा, और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो इसको सब्सक्राइब भी कर लिएगा। और एक और चीज़, अगर आपको कोई भी लारावेल से रिलेटेड कोई ट्यूटोरियल चाहिए या कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, तो हम आपके लिए वो टॉपिक कवर करने की कोशिश करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।